कैसे आप सब लोग आई होब कि आप सब ठीक होंगे तो आज में आपको जबदा से ब्लेचिंग बताऊंगे जो वाइटिंग भी देगी और ग्लो भी करेगी फेस को और इसके डबल इंस्टेंट रिजल्ड हैं दो इंग्रिडिन इसमें एड़ करेंगे जिससे इसके रिजल् क्रीम ले सकते हैं ठीक है मैं केर वालों की पीच बिलीच क्रीम है तो यह बहुत यची क्रीम है और बहुत से साशे मेलते कंपनीज के आप अपनी मर्जी के मताभी कोई से भी बिलीच क्रीम ले सकते हैं ठीक है तो इने केर वालों की पीच बिलीच लिए इसके लिए हम बॉ इस तरह से क्रीम रीच को इसमें निकाल लेंगे बॉल के अंदर ठीक है तो फ्रेंट्स ब्लीच क्रीम हमने बॉल में निकाल दी अब इसका पॉडर एड करेंगे तकरीबां 1-4 ठीक है 1-4 से थोड़ा से जादा रखेंगे ठीक है इसका पॉडर इसमें डाल दिया अपने एड करेंगे अपने वाइटिंग एजिंट जो डबल ह्स्तेंट वाइटिंग देंगे इसमें एड करेंगे बॉल्टिंगा ब्राइटिंग बनाता है और सूथ करता है आट्वाइड कर दीया अब हमें इसमें अड़ाइड करेंगे यह तिनको सूथिंग करते हैं और डार्क स्पॉर्स भी खतम करती है और स्कीन इसमें इट कर देंगे तकरीबराइड करदेंगे अलियाविया जेल को यह मिल्ट टिक है इसमें अब हम इसमें एड करेंगे अपना नेक्स्ट इंग्रेडेंट वाइटिंग कैपसोल को ठीक है यह डबल स्टेंड कर देता है स्कीन को result को double instant result देता है तो हम इसमें एक अदत 8 करेंगे जितनी हमने cream bleach बनाई है ठीक है face के according और इसको गर्दन पे भी लगा सकते हैं इंड फूट पे भी लगा सकते हैं ठीक है तो इसमें वाइटनिंग कैपसूल को एड करेंगे हम इस तरह से हम एक पूरा इसमें एड कर देंगे अगरेडिन को हम अच्छी तरीकी से मिक्स कर लेंगे कि अब कोई अग्जा हो जाएंगे तो फ्रेंड्स हमारी ब्लेच रेडि हो गई अब हम इसको अप्लाइब करेंगे हैंड्स पे मैं आपको हैंड्स पे बता रही हूं ठीक है आप फेस पे पूरे लगा लें 15 मिनट ठीक है और 15 मिनट बाद इसको रिमूफ कर दें साधे पानी से इसको दो दें तो यह बहुत ही अच्छा इंस्टेंट रिजल्ट देगा तो फ्रेंट्स इस तरह से अप्लाई करने निए फेस पे और इसे पंदर मिनट के लिए छोड़ देना है तो फ्रेंट्स इसे लगाया वें पांच मि के लिए प्लाई करें ठीक है मैंने जस्ट डेमो दिया है तो इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट है स्कीन को स्मूथ और सूथ करती है और ग्लॉइंग भी बनाएगी ठीक है इसका रिजल्ट में आपको दिखाती हूं लाइव यह देखिए इसका रिजल्ट ठीक है यह दे देख सकते हैं कितना अच्छा इसने स्कीन को स्मूथ और सॉफ्ट बना दिया यह देखें इसका डिफरेंस और इसकी ब्राइटनेस देखें यह देखें इस वाले स्कीन में और इस वाले स्कीन में कितना डिफरेंस है मैंने इसे लाइव बताया आपको ठीक है इसके बहुत एच्छें डालें जो स्कीन को स्मूथ बनाते हैं ब्राइट बनाते हैं और डिफ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि इसने पांच मिनट में कितना जबदस रजल्ट दिया है तो आपको यह वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर ज़रू किया करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जबर करें थैंक यू फर वाचिंग